हेलो डिफेंस एस्पिरेंट्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से रह रहे होंगे और CDS की तैयारी कर रहे होंगे, जो कि अभी नवंबर 14 को होने वाला है। ठीक है, तो आज आपको जैसे कि पता है, मैंने आपको prepositions पढ़ा दिए थे, है ना। noun पढ़ाया है, pronoun पढ़ाया है, adverb पढ़ाया है, adjective पढ़ाया है, ठीक है ना। इतनी सारी चीजें मैंने आपको पढ़ा दी हैं, ठीक है। बस अब आपका बता था preposition और conjunction, ठीक है, और interjection, ठीक। ये तीन चीजें आपको और पढ़नी है। उसके बाद आपका Parts of Speech, अ, आराम से हो जाएगा, उसमें आप आराम से अच्छे Marks ला सकते हो, ठीक है। तो चलिए उसी कड़ी में हम आगे शुरुआत करते हैं आज prepositions को पढ़ने की, ठीक है। तो prepositions में मैंने आपको पहले ही 7 मिनट की video एक मैंने पहले अपलोड की हुई है, उसको आप देख सकते हो अच्छे से समझने के लिए। बाकी मैं आपको रिकैपिटुलेट करवा देता हूँ। ये देखिए, preposition क्या होती है, एक वर्ड होता है that defines a relationship, एक रिलेशनशिप डिफाइन करता है ये बिटवीन टू, टू और मोर नाउन्स और प्रोनाउंस। हमेशा ये टू, टू और मोर नाउन्स और प्रोनाउंस के बीच में एक रिलेशनशिप शो करता है, ठीक है। The relationship is based on, relationship base होता है टाइम पे या प्लेस पे या पोजीशन पे या लोकेशन पे या डायरेक्शन पे या सीक्वेंस पे, ठीक है। ये इतनी चीजें मैंने आपको पढ़ा दी थी और आपको मैंने एग्जांपल दिया था, the book is on the table. ये बुक क्या है, noun है, ये टेबल क्या है, noun है। और यहाँ पे जो ऑन लग रहा है ये रिलेशनशिप दिखा रहा है बुक का noun, अ, बुक का टेबल के साथ, कि बुक टेबल के ऊपर है, ठीक है। This relationship is based on this position और you can say location, ठीक है ना। तो ये चीज मैंने आपको क्लियर करवा दी थी। फिर मैंने आपको बताया था कि prepositions के तीन मॉर्फोलॉजी होती है, तीन तरीके से आप preposition की पहचान कर सकते हो। Preposition के बाद हमेशा verb की आईएनजी फॉर्म आएगी, जो कि आपका जीरंड होता है। अगर आपने जीरंड वाले लेक्चर नहीं देखे हैं तो आप उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। Preposition के बाद noun या noun फ्रेज आता है कोई, या preposition के बाद अगर कोई pronoun आता है तो हमेशा ऑब्जेक्टिव केस में रहेगा, ठीक है। मैंने ये सब चीजें आपको पुराने video में बता दी हैं, ठीक है ना। फिर मैं आपको एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिखाए हैं तीनों चीजों के कि please don't talk while studying the class. देखिए वाइल क्या आपका preposition है, इसके बाद स्टडिंग verb की आईएनजी फॉर्म आई है। आपको फिर मैं सेकंड एग्जाम्पल दिया था, he poked me with a pencil. अब पेंसिल क्या हो गया आपका, noun हो गया या noun फ्रेज बोल लीजिए, ठीक है। और ये विद आया है आपका preposition आया, ठीक है, noun फ्रेज भी आपका यहाँ पे लग गया। फिर आपका थर्ड एग्जाम्पल दिया था मैंने, she has 20 members of staff working under her. तो ये अंडर के बाद देखिए जो pronoun आया है वो ऑब्जेक्टिव केस में आया है, तो ये अंडर क्या है आपका preposition है, ठीक है। तो ये तीन एग्जाम्पल मैंने दे दिए थे आपको।
अगर आपको फिर भी अगर समझ नहीं आ रहा तो पुरानी वाली वीडियो आप अच्छे से देख लीजिएगा, उसमें मैंने बहुत आराम आराम से सारी चीज़ें आपको क्लियर करवा दी हैं। चलिए फिर अगले, अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। इसी का थोड़ा सा मैंने मॉडिफिकेशन करके मैंने कुछ चीज, नई चीज़ें आपको बताई हैं, ठीक है। Preposition का यूज़ कैसे करते हैं, ठीक है। बेसिकली हम टाइम के बेस पे जो Prepositions यूज होते हैं उनके बारे में मैं आपको मैं यहाँ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखिए, डे और डेट के लिए हम कौन सा Preposition यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं हम, मैं बेसिकली तीन Prepositions की बात करूंगा, इन, ऑन और एट, ठीक है। तो इन तीन Prepositions पे मैं बात करूंगा। देखिए, जब भी कहीं पे डे और डेट आता है तो हम हमेशा ऑन Preposition का यूज करते हैं, ठीक। For example, the whole UK will cast votes on 15 Feb होगा, है ना। इन 15 फेब होगा? नहीं। एट 15 फेब होगा? नहीं, ठीक है ना। ऑन 15 फेब, ठीक है। तो जब भी डे या डेट आती है, कोई डे बोल दिया, सपोज ऑन मंडे, डे आ गया अगर तो ऑन मंडे, ठीक है, ऑन सैटरडे, ठीक, इस तरह से, ठीक। Even on Diwali day, suppose Diwali day, Diwali day, मैंने इसको एक पूरा डे ही बना दिया, मतलब दिवाली के दिन, तो इसके साथ भी मैं ऑन का यूज कर सकता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका मंथ, ईयर, सीजन के लिए हम कौन सा Preposition यूज करते हैं। मंथ, ईयर और सीजन जब भी आता है तो हम लोग इसमें इन Preposition का यूज करते हैं। For example, every year the course begins in January, in January, ठीक है ना। और अगर ईयर बोलना होता है तो अगर मैं कहता कि the course began in, the course began in 2020, यहाँ पे मैंने ईयर की बात की थी तो मैंने क्या लगा दिया यहाँ पे, सीधे सीधे Preposition इन का यूज किया है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे ऑन, यहाँ पे एट का यूज नहीं होगा, यहाँ पे इन का ही यूज होगा। स्पेसिफिक टाइम की जब हम लोग बात करते हैं तो हम हमेशा किसका यूज करते हैं, Preposition का, एट Preposition का यूज करते हैं, ठीक है। एट Preposition, जैसे for example the class usually begins at, at eight A M या P M, whatever you want to say, ठीक। और क्या क्या एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे। जैसे हम लोग कभी बोलते हैं एट नून, तो नून भी एक स्पेसिफिक टाइम है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, at noon, at noon. At dawn, ये भी स्पेसिफिक टाइम है ना। एट डस्क, अर्ली मॉर्निंग का टाइम होता है जो, एट डॉन, एट डस्क, ठीक है, ये भी स्पेसिफिक टाइम है। एट मिडनाइट, ये भी स्पेसिफिक टाइम है।
तो ये सब सारे आपका स्पेसिफिक टाइम है, इसलिए हम इस पर एट का यूज करेंगे। चलते हैं अगले, अम, ग्रुप की तरफ, जो कि क्या है आपका फेस्टिवल्स और ओकेजन्स। इस पे आपको हमेशा एट का यूज करोगे आप फेस्टिवल और ओकेजन्स पे, ठीक है। Will you be in Dehradun at Diwali, ठीक है, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं will you be, will you be in Dehradun, uh, at my anniversary या एट माई वेडिंग एनिवर्सरी, ठीक है ना। एट एनिवर्सरी लिख लेता हूं मैं, फेस्टिवल्स और ओकेजन्स, ठीक है। इसको याद कर लीजिएगा, कॉमन एरर्स में भी आ सकते हैं ये, है ना। कॉमन एरर्स बोलो या क्या बोलो उसको, अ, स्पॉटिंग एरर्स में। फिर आता है ड्यूरेशन। ड्यूरेशन में देखो क्या होता है, ड्यूरेशन में बेसिकली क्या होता है, कोई ड्यूरेशन हमने कहीं दी हुई है तो वहां पे हम किस preposition का यूज करेंगे, इन preposition का यूज करेंगे। For example, wait for me, I will return in two hours, in two hours, in two months, in two months, in two years, ठीक है। अगला मैंने आपको एग्जांपल दिया है यहाँ पे, आप लोग क्या यूज करोगे, मॉर्निंग के साथ इन द मॉर्निंग यूज करोगे, in the evening, in the afternoon, ठीक है। इसके साथ तो आप इनका यूज करोगे, बट जब भी नाइट की बात करूंगा, यूजुअल रूटीन के लिए आप क्या यूज करोगे, एट यूज करोगे, एट नाइट यूजुअल रूटीन, और इन द नाइट कोई स्पेसिफिक इवेंट के लिए, जैसे I study at night, I study at night, मैं रात को पढ़ता हूं। बट अगर सेकंड चीज में कोई स्पेसिफिक इवेंट बताऊंगा मैं, ठीक है, जैसे कि, अ, कोई specific event, I saw a thief, ठीक है, I saw a thief in the night होगा इसमें, एट द नाइट नहीं आएगा फिर, in the night, I saw a thief in the night, क्योंकि ये स्पेसिफिक इवेंट की बात की है तो यहाँ पे ये कभी-कभी तो होगा ना, थीफ कभी-कभी तो देखेगा वो, हमेशा थोड़ी देखेगा, यूजुअली थोड़ी देखेगा वो उस थीफ को, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका इन द नाइट, और यहाँ पे आएगा आपका आई स्टडी एट नाइट। चलते हैं अगली वीडियो की, अगले, अ, इसके अगले ग्रुप की तरफ। देखिए ये ग्रुपिंग मैंने की है, ये ग्रुपिंग मैंने की है, अ, last time, last time, next time और एवरी टाइम। इसके साथ कौन सा preposition का यूज होगा, ठीक है। तो मैं लिखता हूं पहले इन, ऑन, एट। तो, आ, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि इसके साथ कोई भी preposition का यूज नहीं होता, ठीक है। Preposition को आप कट कर दो। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिखा है, this scheme will end on next month, नहीं बिल्कुल भी नहीं, सीधे सीधे होगा आपका this scheme will end next month, ठीक है। या अगर आप बोलना चाहो, अ, ठीक है, अ, कोई भी नया सेंटेंस बना दो, उसमें आप एट लगा दो या इन लगा दो, उसके बाद उसको काट के कैंसिल आउट कर दो, क्योंकि वहाँ पर preposition का यूज नहीं होता है। अगला मैंने एग्जांपल दिया आपको, देखिए जो एग्जांपल पहले भी दिया था हमने आपको कि इन ऑन एट प्लेस के लिए, लोकेशन के लिए या पोजीशन के लिए भी यूज होता है इन ऑन एट का। जैसे the book is on the table, तो ये क्या दिखा रहा है, इसका प्लेस दिखा रहा है, है ना। तो, तो, अ, यहाँ पे ऑन का, ऑन preposition का यूज होगा। इसी तरह मैंने आपको कुछ यहाँ पे प्रीपोजिशंस प्रोवाइड कर दिए हैं, ये आप देख के सीधे मार्क कर देना पेपर में कि preposition है ये, ठीक है ना। जैसे while, during, before, after, by, next to, beside, between, among, above, over, below, under, ये सारे मैंने आपको प्रीपोजिशंस प्रोवाइड कर दिए हैं। बट एक थिन लाइन होती है प्रीपोजिशंस और adverb के बीच में, वो आगे मैं आपको डिस्कस करके बताता हूँ क्या होता है वो। ये देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है preposition वर्सेस adverb. जैसे कि साफ देख के पता लग रहा होगा आपको, इनके बीच में मैं कुछ डिफरेंस बताने वाला हूँ आपको, मेन डिफरेंस क्या होता है। देखिए पहला है there is a tunnel 100 metres below the surface, ठीक। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे बिलो है। पहली बात मैं आपको बता दूँ कि बिलो preposition भी है और adverb भी है, बट इस सेंटेंस में इसका यूज किस तरह से हो रहा है वो हमें पहचानना है। तो आपको पता है preposition के बाद, preposition के बाद noun फ्रेज आता है या फिर noun आता है। तो आपको साफ दिख रहा होगा the surface क्या है आपका noun फ्रेज है ना, ठीक। तो उससे पहले बिलो लगा हुआ है, तो बिलो या तो preposition होगा या तो adverb होगा, बट adverb तो होगा नहीं क्योंकि adverb के, adverb के बाद ऐसा कोई noun फ्रेज नहीं आता, ठीक है, और preposition के बाद आता ही आता है, तो सीधे सीधे बिलो क्या हो जाएगा, preposition हो जाएगा, ठीक। ये एक रिलेशन दिखा रहा है टनल और सरफेस के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे यूज होगा बिलो का, preposition होगा बिलो। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। They stood at the top of the mountain, ठीक, इन्होंने क्या बोला, they stood at the top of the mountain, किसी माउंटेन के टॉप पे वो खड़े थे, and looked at the valley below, उन्होंने क्या देखा, उस घाटी, नीचे घाटी की तरफ देखा, ठीक है ना, एट द वैली बिलो। देखिए यहाँ पे तो खूब सारे आपको preposition पहले दिख रहे होंगे यहाँ तो। अगर preposition नॉर्मली बताऊँ मैं, अगर मैं पूछूँ जैसे ये एट है, ये भी preposition है, ये ऑफ है, ये भी preposition है, ठीक, ये एट है, ये preposition है, बट मैं स्पेसिफिकली इंटरेस्टेड हूँ इस बिलो में। ये बिलो आपका preposition होगा या फिर, अम, adverb होगा, बताइए सोच समझ के, थोड़ी देर सोचिए आप। देखिए इसके पीछे कोई भी noun फ्रेज नहीं है, है ना, कोई भी noun फ्रेज नहीं है, और ये preposition की तरह बिहेव नहीं कर रहा, क्योंकि इसके बाद या तो noun फ्रेज चाहिए या तो आपका pronoun चाहिए या फिर आपका verb की जीरंड फॉर्म चाहिए, है ना, जीरंड verb की आईएनजी फॉर्म चाहिए, बट इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, तो ये सीधे सीधे आप मार्क कर दोगे adverb.
adverb है ये, ठीक। लुक्ड एट द वैली, उन्होंने वैली पे देखा, वैली पे देखा, वैली की तरफ देखा, looked at the valley, valley की तरफ देखा। अब ये बिलो क्या शो कर रहा है, नीचे की तरफ देखा उन्होंने ना, इस verb को ये क्वालिफाई कर रहा है। Looked at the valley below, नीचे की तरफ देखा ना, देखा किस तरफ देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा, नीचे की तरफ देखा, तो इस verb को ये क्वालिफाई कर रहा है या मॉडिफाई कर रहा है, तो that is why it is an adverb. आप लोग मेरी adverb की वीडियो मैंने सेपरेट बनाई हुई है, उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। बट preposition और adverb में ये डिफरेंस हमें करना बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको ये सीरीज, अ, अलग से लेके आया मैं आपको ये लेसन, ये chapter. The cat is under the table, तो इसमें क्या बोला है, cat is under the table. देखो साफ साफ पता लग रहा है अंडर द टेबल, क्या ही preposition ही होगा ये। कितनी बार आपको बता ही दिया मैंने, है ना, समझाने की जरूरत नहीं है बार बार। Preposition होगा अंडर द टेबल या noun फ्रेज हो गया, ठीक। ये देखिए, jump into the water and see how long you can stay there, ठीक, stay under, sorry, jump into the water and see how long you can stay under. देखिए अंडर के बाद, अंडर यहाँ preposition है, यहाँ पे preposition नहीं है, अंडर यहाँ पे क्या है, adverb है आपका। देखिए इसके बाद कोई भी noun फ्रेज है यहाँ पे नहीं है बिल्कुल भी, कोई pronoun है बिल्कुल भी नहीं है, कोई जीरंड की फॉर्म है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे क्या शो कर रहा है वैसे भी ये, अगर सेंटेंस की मीनिंग से देखो, you can stay under, under stay कहाँ करना है, अंडर करना है, किसके, पानी के अंदर, ठीक है ना। तो ये स्टे को, स्टे को मॉडिफाई कर रहा है कि स्टे कहाँ करना है, अंदर करना है, पानी के अंदर, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका, adverb हो जाएगा, ठीक। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले, अपने अगले चैप्टर की तरफ, जो कि है आपका conjunction. Conjunction is the most important part of, of parts of speech, ठीक। कुछ इसमें मैंने आपको अभी बताना है कुछ चीजें इसमें जो कि आपको Parts of Speech में आई थी पिछले साल या जो CDS 1 2021 में हुआ था एग्जाम, ठीक है। हाँ, इससे पहले कि आप लोग, अ, इस, ये मैं आपको पढ़ाऊँ तो आप you can see my marks in CDS 2 2020 exam में जो मेरे Marks आए हैं CDS English, CDS Maths और, अ, CDS की जीके में, तो वो मैंने आपको अलग से वीडियो बनाई है और मैंने आपको Maths और English और जीके की थोड़ा स्ट्रेटजी बताई है कि आप लोग कैसे कैसे अच्छे Marks गेन कर सकते हो और CDS को क्वालिफाई कर सकते हो। तो डू वॉच दैट वीडियो, ठीक है। आई बटन में डाल दूँगा मैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Conjunction. अब conjunction क्या होता है, देखिए conjunction क्या करता है, बेसिकली कनेक्ट करता है। Conjunction connects, it connects two और मोर सब्जेक्ट्स, टू और मोर सब्जेक्ट्स, या तो सब्जेक्ट को कनेक्ट करेगा, टू और मोर ऑब्जेक्ट्स, या तो दो या दो से अधिक ऑब्जेक्ट्स को कनेक्ट करेगा, या टू और मोर क्लॉजेस को कनेक्ट करेगा, क्लॉजेस या फ्रेजेस को कनेक्ट करेगा, ठीक है। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पता है आपका, आपको पता है subject plus verb plus object, इस तरह से कोई क्या होता है आपका एक सिंपल सेंटेंस बता रहा हूँ मैं, सब्जेक्ट verb ऑब्जेक्ट। या तो वो सब्जेक्ट्स को कनेक्ट करेगा, दो सब्जेक्ट्स होंगे, जैसे देखिए फॉर एग्जांपल राम एंड मोहन, ठीक है। तो इस एंड ने कनेक्ट किया राम और मोहन को, तो ये क्या हो गया आपका Conjunction हो गया। फिर यहाँ पे एक और एग्जांपल लिख लेता हूँ मैं, he gave, he gave, he gave, क्या लिखूं, he gave chocolates, he gave chocolates, he gave chocolates to, to him, to him and his brother, जो भी है, मतलब कुछ अच्छा सेंटेंस बनाने बट लिख दिया मैंने। तो यहाँ पे ये क्या आपका him and his brother, him भी क्या है आपका ऑब्जेक्ट आ रहा है यहाँ पे, ये भी ऑब्जेक्ट है, इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को इसने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो गया, ये Conjunction हो गया। इस तरह से कनेक्ट, कनेक्शन का काम करता है Conjunction. नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि बेसिकली ये कनेक्ट कर रहा है किसी ना किसी चीज को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए कोरिलेटिव या फिर पेयर Conjunction बोलते हैं। आ, इसमें आपके तीन चीजें आती हैं सिर्फ, याद कर लेना आप, आइदर और, neither nor, not only but also. इतनी तीन, तीनों चीजों को याद कर लो, either or, neither nor, not only but also, इन तीनों चीजों का यूज होता है सिर्फ इसके लिए, कोरिलेटिव में, कोरिलेटिव Conjunction होते हैं, ठीक है। देखिए मैं एग्जांपल आपको करवा देता हूँ। आइदर, आइदर दीपक और his sister, either Deepak और his sister will come, ठीक, कितना आसान है सेंटेंस ना, या तो दीपक या उसकी सिस्टर, या दीपक या उसकी सिस्टर आएँगे, ठीक है। कहाँ आएँगे, कहीं भी शादी में आएँगे, जो भी है, will come to the marriage, जो भी लिखना चाहो आप, है ना, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक इसका मीनिंग भी करवा दी, इसका एक एग्जाम्पल भी आपको दे दिया, ठीक। सीधे आगे बढ़ते हैं क्योंकि आज हमने बहुत सारा काम है मेरे को, मैंने अभी आपको, अ, पेपर सॉल्व करवाना है, ठीक है। 20 क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, स्पेसिफिकली Parts of Speech के प्रीवियस ईयर के। तो ये देखिए, अब मैंने आपको बताया है कोऑर्डिनेटिंग Conjunction। देखिए <coughs> कोऑर्डिनेटिंग Conjunction में क्या-क्या होता है।
Co-Ordinating Conjunction में ये कितनी चीजें होती हैं, सात चीजें आती हैं सिर्फ, फॉर, एंड, नॉर, बट और येट, सो। इन सबको आप किससे याद कर सकते हो, फैन बॉयज से याद कर सकते हो, फैन बॉयज। ठीक, यहाँ पे भी कनेक्ट करने का काम करेंगे। ये देखो, I wanted to go to shopping, I wanted to go to shopping but my friend wanted to go to a movie. मैं शॉपिंग करने जाना चाहता था बट मेरा दोस्त, my friend wanted to go to a movie, मेरा दोस्त मूवी देखने जाना चाहता था। तो यहाँ पे बट है, इन दोनों को कनेक्ट कर रहा है ये, ये I wanted to go to shopping, my friend wanted to go to a movie. ठीक, ये हो गया आपका कोऑर्डिनेटिंग Conjunction. कोऑर्डिनेटिंग Conjunction बेसिकली क्या आता है, इन दोनों सेंटेंसेस के बीच में कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश करता है। ठीक है, आई होप समझ में आ गया होगा आपको, है ना। फॉर एंड याद कर लेना इसको फैन बॉयज से, फैन बॉयज को याद कर लो, ये याद हो जाएँगे, साथ ही होते हैं। ठीक है, फिर आता है आपका सबऑर्डिनेटिंग Conjunction. सबऑर्डिनेटिंग Conjunction बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या करता है, it connects sub, subordinating conjunction connects dependent clauses with independent clauses. ठीक, देखिए डिपेंडेंट क्लॉज और इंडिपेंडेंट क्लॉज क्या होता है अभी दिखाता हूँ मैं। आई गॉट, एक इसका सबसे बढ़िया तरीका लिखता हूँ उसको मैं, I got fined, I got fined because I was not wearing a seat belt. I got fined because I was not wearing a seat belt. ठीक, ये देखिए, ये जो आपका आई गॉट फाइंड है ये आपका डिपेंडेंट है, ठीक है ना। आपको भी पता नहीं लगा ना कि आई गॉट फाइंड क्यों फाइन हुआ मेरे को, है ना। कोई इसका ये आपका, अ, इंडिपेंडेंट नहीं है, बट ये जो सेकंड क्लॉज है आपका I was not wearing a seat belt, ठीक, ये क्या हो रहा है आपका, ये क्या हो रहा है, इंडिपेंडेंट हो रहा है ना। इंडिपेंडेंट इसको अलग से लिख सकते हो, I was not wearing a seat belt, simply बोल दिया आपने, ठीक। बट आई गॉट फाइंड, इसके पीछे आपको रीजन भी देना पड़ेगा कि क्यों फाइन हुआ था आपका, ठीक है। तो क्यों फाइन हुआ था, तो इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ किससे, बिकॉज से, बिकॉज से मैंने आपको कनेक्ट कर दिया, तो इसलिए इनको बोलते हैं सबऑर्डिनेटिंग Conjunction. ये एक डिपेंडेंट क्लॉज को एक इंडिपेंडेंट क्लॉज से जोड़ता है या इनका बीच में एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करता है, इनको कनेक्ट करता है, ठीक है। तो इतने मैंने आपको लिखे हुए हैं यहाँ पे, इसको याद कर लीजिएगा, since, because, though, as, although, while, whereas, ठीक। बाकी तो सेंटेंस की मॉर्फोलॉजी से भी हम समझ जाएँगे, सेंटेंस या Parts of Speech की मॉर्फोलॉजी से कि ये adverb है या Conjunction है या फिर आपका preposition है, ठीक है।
तो ये समझ में आ गया आपको Conjunction का काम क्या होता है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। नेक्स्ट पार्ट देखो मेरा ये है, मैंने आपको दिखाया यहाँ पे कि adverb आपका क्या है, adverb भी दिखा दिया मैंने आपको, अंटिल, आफ्टर, बिफोर, ठीक। इसको मैं यहाँ पे बिफोर पकड़ के चलता हूँ, ठीक है। इनमें से कई चीजें adverb भी होंगी, preposition भी होंगी और आपका conjunction भी होंगी, ठीक। बट आपको उसको पहचानना है कि सेंटेंस में यूज वो कैसे हो रहा है, सेंटेंस में यूज के हिसाब से उसको पहचानना है, ठीक है। तो मैं आपके लिए ये तीन कंपैरिजन लेके आया हूँ बिफोर का। बिफोर आपका, अ, adverb भी है, preposition भी है और conjunction भी है, ठीक है। इनका यूज कैसे हुआ उस हिसाब से डिपेंड करता है कि हम इसको क्या बोलेंगे, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे सेंटेंस है पहला, I want my money before Friday. देखिए फ्राइडे आ गया, ये क्या हो गया आपका noun हो गया, noun से पहले क्या लगेगा, preposition लगेगा, ठीक, ठीक है, ठीक, समझ में आया। ये हो गया आपका preposition हो गया बिफोर। उसके बाद देखिए I had met him once before. देखिए यहाँ पे बिफोर के बाद कुछ भी नहीं आया और आपको पता ही है ये adverb है, सीधे सीधे adverb, इसको मार्क कर दीजिए adverb, ठीक है। उसके बाद आया she gave a present before she left. ध्यान देना यहाँ पे सी लेफ्ट एक अलग सेंटेंस बन गया, सी गेव अ प्रेजेंट ये अलग सेंटेंस बन गया। इन दोनों को कनेक्ट कौन कर रहा है, बिफोर, तो ये आपका हो गया conjunction. समझ में आ गया। तो इस तरह से सेंटेंस की मॉर्फोलॉजी के हिसाब से भी हम उसको पकड़ सकते हैं कि ये आपका preposition है, conjunction है या फिर <coughs> adverb है। चलिए आगे चलते हैं Parts of Speech की तरफ। देखिए मैं इसको पूरा मिटा देता हूँ क्योंकि मैंने इसको सॉल्व करवा दिया था पहले एक बारी, बट वो वीडियो बन नहीं पाई मुझसे, सॉरी फॉर डैट। वो मैंने फिर चेक किया, फिर वहाँ मेरा वीडियो बंद हो गई थी अपने आप ही, मुझे पता भी नहीं लगा। तो आधे घंटे तक, एक आधा घंटे तक मैं लेक्चर सुनाया जा रहा था बच्चों को कि ऐसे करना है वैसे करना है। लास्ट में पता लगा कि कुछ नहीं, मेरी वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हुई बिल्कुल भी, ठीक है। तो इस तरह से मैं इसको मिटा देता हूँ एक बारी, है ना। ये दोबारा पढ़ा दूँगा, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इस वजह से मैं कल वीडियो डाल नहीं पाया, नहीं तो मैं कल ही वीडियो डाल देता। फिर मुझे गुस्सा भी बहुत आया कि क्या कर रहा हूँ मैं, ये वीडियो बता बना रहा हूँ, बोल रहा हूँ, आधे घंटे तक मैं बोलता रहा, मेरा मुँह थक गया, बट फिर पता लगा कि मेरी वीडियो ही नहीं बन रही है। एक मिनट रुक जाइए, बस हो जाएगा।
तब तक जो आपने लिखा है उसको रिवाइज करो जरा, पढ़ो उसको ना। Revision is the most important thing ना। आप लोगों से चलो बात करता हूँ यार मैं पेपर की ना। पेपर में देखो रिवीजन जितना कर सकते हो उतना फायदा करेगा तुम्हें, है ना। जितना रिवीजन करके जाओगे उतना तुम्हारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और उतना तुम्हें पेपर में अच्छे Marks आएंगे तुम्हारे। वोकेबलरी जितना रिवाइज कर सकते हो करो, करंट अफेयर जितना रिवाइज कर सकते हो करो, मैथ्स में फॉर्मूले पढ़ते रहो, फॉर्मूला याद करते रहो दोबारा दोबारा बार बार, ठीक है ना। Otherwise formula at the nick, in the nick of the time क्या हो जाते हैं, भूल जाता है आदमी, ठीक है। तो फॉर्मूला याद करते रहो, करंट अफेयर्स याद करो, practice is the key. Previous year लगाओ, प्रीवियस ईयर सॉल्व करो, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। Parts of Speech के प्रीवियस ईयर दो साल के मैं पेपर लेके आया हूँ, रिसेंट के पेपर हैं बिल्कुल ये 2020-21 के ही। तो उस पेपर को मैं डिस्कस कर लेता हूँ आप लोगों के साथ, मेरा साथ देना बिल्कुल, है ना। और अच्छा हाँ, एक बात और करता हूँ, ये मेरा लास्ट सेशन होने वाला है, जैसे लास्ट, अ, इसके ऊपर डिस्कशन कर रहा हूँ मैं। तो अगर आप लोगों को वीडियो वगैरह अस-, पसंद आती है, अगर अच्छी लगती है तो लाइक और कमेंट तो ज़रूर किया कीजिए, है ना। उससे पता लगता है हमें कि आप लोगों को पसंद आ रही है वीडियोस, है ना। लाइक सब्सक्राइब कर देना, शेयर मार देना और कमेंट भी कर देना, ठीक है। एक अप्रिसिएशन का भाव मिलता है, अच्छा लगता है, मतलब बाकी कुछ तो क्या ही होना, बाकी सीरीज तो मैं चलाऊंगा ही, है ना, ठीक है। चलिए अब चलते हैं Parts of Speech के प्रैक्टिकल की तरफ। प्रैक्टिकल सॉल्यूशन करना है हमने, कैसे करेंगे देखिए। चलिए पहला example, all the pilgrims rested for a while under the banyan tree. सीधे सीधे दिख रहे हैं अंडर द banyan tree, ये क्या हो गया, noun फ्रेज हो गया। noun फ्रेज से पहले preposition का यूज होता था, सीधे मार्क कर दो सी, ठीक, समझ में आ गया। अंडर द banyan tree क्या हो जाएगा आपका, preposition हो जाएगा, ये सीधे सीधे preposition. Adverb होगा नहीं होगा, adverb के बाद, अ, ये नहीं आएगा कोई, ठीक है, noun फ्रेज नहीं होना चाहिए। प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू कुछ भी नहीं होता, फालतू की चीज़ है ये, verb तो ये है ही नहीं बिल्कुल भी अंडर, तो सीधे सीधे आपका आंसर हो गया 51 का सी। आसान है ना बिल्कुल, बहुत मजा आएगा अभी आपको। देखिए अभी आया आपका फिफ्टी सेकेंड, फिफ्टी सेकेंड में क्या बोला, the wonderful statue of the leader welcomes all people to city, ठीक है। सिटी में आपको वेलकम करता है एक लीडर का स्टैचू है, ठीक है ना। तो स्टैचू ऑब्जेक्ट क्या होता है, देखो ऑब्जेक्ट Parts of Speech नहीं होता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट वगैरह Parts of Speech नहीं होते हैं, तो उसको सीधे सीधे कट मार दीजिए। फिर उसका noun फ्रेज है क्या, एक ही सिंगल वर्ड है, noun फ्रेज कैसे हो सकता है, noun फ्रेज में कम से कम दो वर्ड्स तो चाहिए ही चाहिए, है ना। noun हो सकता है ये, हाँ noun हो सकता है, noun ही है इनफैक्ट ये। आपका adjective है नहीं, adjective आपका सिर्फ ये वंडरफुल है, ठीक। तो इस स्टैचू के है आपका noun हो गया। चलिए आगे चलते हैं। देखिए दिस इज हिज पेन, इस पर मैंने शायद डिस्कशन पहले भी किया है pronoun के टाइम पे, फिर दोबारा आपको बता देता हूं मैं, ठीक। इसके बाद पेन आ गया।
पेन क्या है आपका? noun है। noun से पहले क्या आएगा? adjective. इसको आपको देख के लग रहा होगा ये pronoun है, बट pronoun नहीं है ये, इसको हम बोलते हैं पॉजेसिव adjective, पॉजेसिव adjective, ठीक है। ठीक है, जैसे मैंने बताया था ना आपको कि यूसेज के हिसाब से देखना है कि वो वर्ड क्या यूज में कैसे आ रहा है Parts of Speech में, ठीक है। इसके बाद पेन आ रहा है तो ये पॉजेसिव adjective है, पॉजेसिव adjective है, ठीक है ना। पॉजेसिव pronoun में कैसे होगा, देखो अगर इसी को लिखता मैं अगर दिस पेन इज माइन, तो ये हो जाता है आपका पॉजेसिव pronoun, पॉजेसिव pronoun, ठीक, पॉजेसिव pronoun. तो यहाँ पे हिज क्या हो गया? पॉजेसिव adjective, पॉजेसिव pronoun नहीं होगा, adverb तो ये कहीं से नहीं है, verb तो ये है ही नहीं, ठीक। फिफ्टी फोर्थ वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए सीधे यहाँ पे इट दिख रहा है, कुछ मत पढ़ो, जल्दी करने का तरीका यही है कि इट दिख रहा है आपको, नॉमिनेटिव क्या होता है, कुछ भी नहीं है ये, noun तो होता नहीं इट, adverb भी है नहीं, सीधे सीधे pronoun पे टिक मार दो, पूरा सेंटेंस पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक। बात समझ में आ गई। चलिए अगले आगे चलते हैं फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। It is eleven o'clock now and all of us should retire to bed, ठीक है। इलेवन ओ क्लॉक हो चुके हैं अभी, ठीक है ना। देखिए इट यहाँ पे देखिए इट दिख रहा है तो pronoun होगा, ठीक है ना। इट सीधे सीधे pronoun है, बट यहाँ पे एक पर्सनल pronoun लिखा है, एक रिलेटिव pronoun लिखा है, एक इम्पर्सनल pronoun लिखा है। कैटेगरी भी याद होनी चाहिए ना। मैंने आपको प्रोनाउंस के सारे टाइप्स करवा रखे हैं, आप एक बार वीडियो जरूर देखना वो। हम्म, verb तो ये कहीं से नहीं है, इसको काट दो सबसे पहले। देखिए रिलेटिव pronoun भी नहीं है। रिलेटिव pronoun में क्या बताया था मैंने आपको, हु आएगा, दैट आएगा, विच आएगा, व्हाट आएगा, ठीक, ये सब चीजें आएँगी उसमें, बट ये तो है नहीं इसमें, तो रिलेटिव pronoun भी नहीं होगा। अब, अब आएगा आपका पर्सनल या फिर इम्पर्सनल pronoun. देखिए ही, सी, दे और इट, ठीक है, ठीक, ही, सी, दे, आई, आई भी लिख लीजिए, आई भी, इन सबको बोलते हैं जनरली पर्सनल pronoun. इन सबको क्या बोलते हैं, पर्सनल pronoun. और जो इट वाला आता है इसको जनरली बोल देते हैं इम्पर्सनल pronoun, इम्पर्सनल pronoun. वैसे कहीं कहीं पे ये इट इसके साथ ही लिखा होता है, पर्सनल pronoun के साथ भी, ठीक है ना। तो इट को हम क्या किसके लिए यूज करते हैं, स्मॉल एनिमल्स और बर्ड्स के लिए, इंसेक्ट्स के लिए, बर्ड्स, इंसेक्ट्स या फिर आपका थिंग्स के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, ठीक है ना, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए भी हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। तो इसको जनरली हम इम्पर्सनल pronoun भी बोलते हैं, ठीक है। तो इम्पर्सनल pronoun आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे, पर्सनल pronoun भी नहीं होगा, ठीक है ना। पर्सनल अगर कहीं पे अगर इन तीनों में से कुछ भी नहीं दिया है, ये ना pronoun दिया है ना आपका इम्पर्सनल pronoun दिया है इट के लिए, तो पर्सनल pronoun उसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। डिपेंड करता है ऑप्शन पे। चलिए आगे चलते हैं। The flower is very beautiful. देखिए ब्यूटीफुल तो आपका हो गया adjective. Adjective की डिग्री को कौन बढ़ा रहा है? वेरी, ठीक है ना। Adverb ऑफ डिग्री मैंने आपको पढ़ाया था ना ये, तो ये हो जाएगा आपका adverb. वेरी क्या हो जाएगा? Adverb. Preposition नहीं है ये, Conjunction नहीं है ये, adjective नहीं है ये, ये हो जाएगा आपका adverb. 57 का देखिए, दिस के बाद बॉय, बॉय से पहले दिस लग गया, तो ये क्या हो जाएगा? सीधा आपका adjective, ठीक है। Adjective चेक कर लीजिएगा, डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective होता है, मैंने आपको पढ़ाया है पूरा, देख लीजिएगा। Pronoun कट, क्योंकि pronoun होता है दिस, दिस बॉय ऐसे नहीं आता, this is stronger than, this guy is, this is stronger than Ramesh, सिर्फ दिस के बाद अगर noun नहीं आता तब जाके वो आपका pronoun होता, ठीक है। पर दिस के बाद जस्ट noun आ रहा है तो ये क्या हो जाएगा? Adjective. आर्टिकल तो ये बिल्कुल भी नहीं है, आर्टिकल में सिर्फ ए एन द आते हैं, determiner हो सकता है बट वो यहाँ पे दिया नहीं है। अब आपका है adverb, adverb भी तो ये कहीं से नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं फिफ्टी एट की तरफ। देखिए my self आ गया, my self आ गया तो दिमाग में क्या आना चाहिए? सीधे सीधे pronoun छप जाना चाहिए, pronoun. Pronoun भी कौन सा वाला? रिफ्लेक्सिव pronoun, रिफ्लेक्सिव pronoun, ठीक है। बात समझ में आ गई, ठीक है। फिफ्टी नाइन्थ वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। The ants fought the wasps. देखिए तो चींटियाँ उन्होंने लड़ाई की किससे? वास्प से लड़ाई की, कुछ था, कोई कीड़े मकोड़े का नाम है ये, ठीक है ना। चींटियों ने इससे लड़ाई की, इस छोटे मोटे कीड़े से लड़ाई की। तो देखिए सेंटेंस कैसे बनता है, सेंटेंस में verb होता है एक, subject plus verb plus object. Object के ऊपर स्टार कर देता हूं मैं। देखिए सब्जेक्ट के बाद इस, इसकी ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती भी है कभी कभी, नहीं भी पड़ती है, ठीक है। For example Ram was laughing, ठीक है, राम हंस रहा था। तो यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट आया कोई नहीं, ठीक है। तो जहाँ पे भी हमें ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है जिस भी सेंटेंस में, तो उसके verb को क्या बोलते हैं हम? इंट्रांजिटिव verb, अकर्मक क्रिया। इंट्रांजिटिव verb, अकर्मक क्रिया। ये अलग से बताना होगा तो अलग से बता दूँगा मैं, है ना।
अलग से कोई video लाने तो वो भी ले आऊँगा। इंट्रांजिटिव वर्ड, इंट्रांजिटिव verb, ठीक। अब जहाँ पे हमें जरूरत पड़ती है आ, किसकी, जहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट होता है वो उसमें होता है आपका ट्रांजिटिव verb. जैसे यहाँ पे देख लीजिए, the the ants fought the wasp, तो एंट्स ने क्या लड़ाई की, वास्प से लड़ाई की, तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा आपका ट्रांजिटिव हो जाएगा ये। यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट आया हुआ है, जहाँ पे भी जिस सेंटेंस में भी ऑब्जेक्ट दिखेगा क्लियरली और इस verb का इस पे इफेक्ट पड़ रहा होगा कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट पे, तो वो आपका क्या होगा, ट्रांजिटिव verb होगा। डिमॉन्स्ट्रेटिव verb क्या होता है, कुछ भी नहीं होता है, ये adjective नहीं है और आपका ये इंट्रांजिटिव verb भी नहीं है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। I can hardly believe it. देखो I can hardly believe it, believe, believe को मॉडिफाई कर रहा है या हार्डली सीधे सीधे आपका adjective हो जाएगा ये, ठीक है ना। वैसे भी एल वाई लगा हुआ है, एल वाई स्ट्रक्चर में तो आपको पता है adverb होते हैं, ठीक है, मोस्ट ऑफ द केसेस में adverb ही होता है वो। Adjective है ये नहीं, बिल्कुल भी। Adjective किस, किस को क्वालिफाई कर रहा है, ये किसी की भी क्वालिटी नहीं बता रहा है, कुछ भी नहीं बता रहा है, adverb adjective नहीं होगा। Preposition भी नहीं है ये, ठीक है, कैंसिल आउट करो, ठीक है। noun फ्रेज है, कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, verb भी बिल्कुल भी नहीं है ये। तो देखिए दस क्वेश्चन हमने बिल्कुल आराम से कर लिए है ना। थोड़ा सा आपको Parts of Speech की समझ है तो आप इसको आराम से कर पा रहे हो, है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये है आपका शायद 2020 का क्वेश्चन पेपर है शायद ये, है ना, या 2021 का, I don't know, मुझे याद नहीं है, ठीक। इसके क्वेश्चंस को भी ट्राई करते हैं आराम से। अबव को देखो हमने अभी भी डिस्कस किया था, अब थोड़ी देर पहले। अबव, अबव क्या होता है, क्या होता है, preposition भी होता है और adverb भी होता है। अब डिपेंड करता है इसके आगे क्या है। इसके आगे आपका दिख रहा है noun फ्रेज दिख रहा है, तो ये क्या होगा आपका preposition होगा। प्लेस वैल्यू क्या होती है, कुछ भी नहीं होती, ये adverb नहीं है because of this noun phrase, ये verb तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक। हो गया आपका 91, 91 भी हो गया, ठीक है। नाइन्टी सेकंड क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The most beautiful seven monkeys of the landlord. देखो मोस्ट ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल दिख रहा है, adjective हो जाएगा सीधे सीधे। अब यहाँ पे अगर वो, अगर क्या करता वो मोस्ट ब्यूटीफुल adjective की जगह आपको देता है यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव adjective बोल देता, या फिर बोलता superlative adjective, superlative degree of adjective, तो आपका आंसर होता है सुपरलेटिव है ये, ठीक है ना। मोस्ट क्या है, सुपरलेटिव है, बट यहाँ पे कुछ नहीं दिया तो सीधे adjective में मार्क कर दो। ऑब्जेक्ट Parts of Speech नहीं होता, noun फ्रेज भी Parts of Speech नहीं होता, noun तो होता है Parts of Speech, ठीक। अब Parts of Speech होता है बट इसमें आंसर ये नहीं है, आंसर आपका है adjective. देखिए interjection मैंने आपको नहीं पढ़ाया, बट interjection कुछ नहीं होता, interjection लिख लो यहाँ पे अलग से, यहीं पे लिख लो आप interjection, ये भी Parts of Speech है।
Interjection, जहाँ पे भी आपको ये साइन दिख गया, ये वाला साइन, ये साइन, वहाँ पे समझो Interjection लगेगा। Interjection है वो Parts of Speech. जहाँ पे भी सौरों की बात हुई, हैप्पीनेस की बात हुई, जॉय की बात हुई, ठीक है, या घृणा की बात हो जाती है कभी कभी, फाई जैसे हम बोलते हैं ना, तो इन सब सेंटेंसेस में क्या लगता है, एलास देख लो, हुर्रे देख लो, हिप हिप हुर्रे, इसके बाद भी ये लगा दिया फाई ऑन समथिंग, है ना, तो इसके बाद Interjection का साइन लगा दो, वो क्या होगा आपका, क्या होगा आपका Interjection Parts of Speech होगा। जैसे हम लोग भी हिंदी में यूज करते हैं ना, छी कितना गंदा है ये, तो छी जो हमने बोला ना, छी, छी के बाद हम Parts of Speech, ये एक Parts of Speech है, इसको बोलते हैं Interjection, ठीक है, ठीक है, हिंदी से रिलेट करके समझ रहे होंगे आप लोग। The man who is in the green shift, green shift is the chief of the day. Green shift, green shift, green shirt, पता नहीं, चलिए कोई बात नहीं, हमें क्या मतलब है इससे, हमें मतलब है सिर्फ हु से, हु पे फोकस करो। हु देखिए, हु तो आपको पता लग गया पहली बात तो कि ये है आपका pronoun है, है ना, pronoun इस मैन की जगह मैं यूज कर रहा हूँ हु, ठीक। अब pronoun है, डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun है क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, डिमॉन्स्ट्रेटिव नहीं है ये, हमने पहले बता रखा है मैंने सब चीजें आपको। रिलेटिव noun तो कुछ होता ही नहीं है, noun के टाइप्स मैंने आपको सब करवा रखे हैं, ठीक है। एजर्टिव noun क्या होता है? कुछ नहीं होता, हटाओ इसको। बचा क्या आपका? सिर्फ pronoun. अगर यहाँ पर रिलेटिव pronoun लिखा होता तो वो आपका आंसर हो जाता, रिलेटिव pronoun. चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूँ मैं ना, है ना, मैथ्स पढ़ा पढ़ा के मुझे आदत पड़ गई थोड़ा फास्ट पढ़ाने की, है ना, मैथ्स में फास्ट पढ़ाता हूँ मैं। देखिए एंड क्या है, एंड तो सबसे पहले Conjunction है, और सबऑर्डिनेट Conjunction है ये नहीं। सबऑर्डिनेटिंग में क्या होता है, एक डिपेंडेंट क्लॉज होता है, एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है। यहाँ पे देखिए, he has been living in the jungle for long, he knows all the animals here. ये अलग-अलग सेंटेंस है बिल्कुल, इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है, बट इसने एंड से इनको जोड़ दिया है, ठीक है, कोई डिपेंडेंट या कोई इंडिपेंडेंट सेंटेंस नहीं है। तो सबऑर्डिनेटिंग Conjunction होगा या नहीं, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction होगा, हाँ बिल्कुल, ये आपका क्या होगा, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction होगा। Preposition नहीं है ये, पर्सनल pronoun नहीं है ये। आगे चलते हैं नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन की तरफ, ठीक। देखिए, they have been driving since early morning, since early morning. देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे, सिंस क्या है यहाँ पे, देखिए adjective तो है नहीं सिंस, कोई, अ, को किसी noun को क्वालिफाई कर रहा है, noun या pronoun को नहीं कर रहा है, है ना, adjective तो नहीं है, कट कर दो। Noun है क्या, ये नहीं है, सिंस noun नहीं है। कंपैरिजन क्या होता है, कुछ नहीं है, ये तो ऐसे लिखा हुआ है फालतू में। आपका आंसर हो जाएगा बी adjective.
सॉरी बी आपका adverb, ठीक है ना, adverb हो गया आपका आंसर। देखिए इन्होंने preposition यहाँ पे जानबूझ के लिखा है क्योंकि ये preposition भी हो सकता है फिर, है ना, preposition भी हो सकता है, सिंस मॉर्निंग कर देते तो, मतलब preposition और adverb में बिल्कुल थिन लाइन है, है ना, आपको पता लग जाएगा कहाँ पे preposition हो रहा है, कहाँ पे adverb हो रहा है। इतने सारे एग्जाम्पल आपने देख लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंस adverb हो जाएगा आपका, ठीक है ना। अर्ली मॉर्निंग को बता रहा है ये, अर्ली मॉर्निंग को स्पेसिफाई कर रहा है कि, है ना, नहीं सॉरी, इसमें क्या कर रहा है ये बता रहा है आप ड्राइविंग तो कर रहे हो, ड्राइविंग कर रहे हो आप, कब से कर रहे हो, अर्ली मॉर्निंग से कर रहे हो, तो ये बता रहा है कब से ड्राइविंग कर रहे हो, है ना। तो आपका ड्राइविंग को ही क्वालिफाई मॉडिफाई कर दिया इसने, ठीक, इसको कनेक्ट करके आपके साथ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, adverb हो जाएगा ये। नाइन्टी सेवन पे आ जाइए, देखिए दिस दिख गया तो आपको पता लग गया दिस के बाद टाइम है, ये noun है, तो ये adjective ही होगा, है ना। तो adjective देखते हैं, डिमॉन्स्ट्रेटिव क्या है, कुछ नहीं है ये, पता नहीं क्या लिखा हुआ है। आर्टिकल, आर्टिकल तो नहीं है ये, काटो इसको। Adverb है ये, adverb दिख रहा है आपको ये, नहीं बिल्कुल भी नहीं, ठीक। Adverb है ये, नहीं है बिल्कुल भी नहीं। Noun फ्रेज है ये, नहीं, noun फ्रेज में एक ही वर्ड नहीं आता, एक से ज्यादा वर्ड होने चाहिए। अब बचा आपका डिमॉन्स्ट्रेटिव। डिमॉन्स्ट्रेटिव क्या, कुछ लिखा नहीं उन्होंने यहाँ पे। डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective होगा, ठीक है, demonstrative plus adjective, demonstrative adjective इसका आंसर होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ninety eighth question, love your neighbour as thyself, ठीक, thy self basically your self के लिए बोल रहा है, love your neighbour as yourself, अपनी तरह ही प्यार करो उनको। मैंने आपको पढ़ा रखा है पहले, जहां सेल्फ दिख गया रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव pronoun, pronoun दिख रहा है यहाँ पे, इस पर टिक मार दो। Noun तो है नहीं बिल्कुल भी, ये preposition है ये बिल्कुल भी नहीं है, adjective है ये बिल्कुल भी नहीं, noun है ये सीधे सीधे, रिफ्लेक्सिव pronoun है वो भी। लास्ट में आ गया there was an exultation in the group. Exultation मुझे नहीं पता, चलो इसका मीनिंग अभी, ठीक है, पहले सेंटेंस पे जोड़ देते हैं क्या क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। Adjective दिख रहा है ये आपको नहीं, इसके बाद noun है बिल्कुल भी नहीं है, किसी भी noun को ये क्वालिफाई नहीं कर रहा है ना, किसी भी noun या pronoun के बारे में हमें एक्स्ट्रा जानकारी नहीं दे रहा है, तो adjective भी नहीं है, ठीक। एडजेक्टिवल noun क्या होता है, ये कुछ भी नहीं होता है, इसको काटो सबसे पहले। Adverb दिख रहा है आपको क्या, ये कुछ adverb दिख रहा है ये, नहीं adverb भी नहीं है ये, है ना। ये किसी verb को या किसी adjective को या किसी और adverb को क्वालिफाई नहीं कर रहा है या मॉडिफाई नहीं कर रहा है, ये adverb भी नहीं है, तो इसको भी काट दो। बचा क्या आपका, noun बचा। एक्सल्टेशन, Exultation जील के लिए बोलते हैं ना, zeal. There was an exultation in the group, काफ़ी जोश था, ठीक है, उत्साह या जोश। तो इतने क्वेश्चन हमने कर लिए, 20 क्वेश्चन, ठीक है। और आपको मैंने preposition और Conjunction के बारे में भी बता दिया। इतना नॉलेज लेके जाओगे आप, आपके Parts of Speech में 10 में से 10 सही हो जाएँगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक, ठीक है। तो इतना पढ़ लिया, आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना और कमेंट जरूर मानना कि आपको कैसा लगा, मेरे पढ़ाने का तरीका कैसा है, मुझे थोड़ा आराम से पढ़ाना चाहिए या थोड़ा तेज़ तेज़ पढ़ाना चाहिए, या मुझे सारी चीज़ें कवर करनी चाहिए, या मुझे शॉर्ट कम कम चीज़ों में पढ़ा के आपको मतलब सिलेबस पूरा करवाना चाहिए, क्योंकि अब टाइम तो बहुत कम बचा हुआ है। और मैं तो इवन सोच रहा था कि मैथ्स की वीडियोस भी लेके आऊँगा, अब क्योंकि मेरा इस टाइम मैथ्स नहीं है, मेरा इस समय सिर्फ ओटीए है, इसलिए मैं ज़रा मैथ्स पे फोकस कम कर पा रहा हूँ, है ना। तो I hope कि आपको समझ रहे होंगे मेरी, मेरी, अ, कंडीशन की मैं क्या करूँ, मैथ्स का भी पढ़ूँ, मैथ्स का पढ़ के फिर आप लोगों के लिए कुछ मटेरियल लेके आऊँ, या फिर सिर्फ इंग्लिश और कुछ जीके में जैसे साइंस वगैरह आपको उसकी पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवा दूँ। चलिए देखते हैं क्या क्या कर सकता हूँ ना। और ये मैं अकेले करता हूँ सब कुछ, ये एडिटिंग वगैरह सब कुछ मैं ही करता हूँ अकेले, है ना। ये जो पीडीएफ वगैरह तैयार करनी होती है, ये पूरा मटेरियल तैयार करना होता है, स्टडी मटेरियल, ये मैं सिर्फ अकेले ही करता हूँ। तो इसलिए थोड़ा डिले होना, अम, डिले हो सकता है ना, हर बार डिले हो सकता है कुछ ना कुछ, तो इसके लिए आप नाराज़ मत होना बिल्कुल भी, है ना, गुस्से मत होना। बाकी पढ़ते रहेंगे हम इसी तरह, आएँगे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छी, अ, नॉलेज लेके आऊँगा आपको, और भी सारी बहुत सारी चीज़ें करेंगे यार, बहुत सारी चीज़ें करेंगे, सब पढ़ा दूँगा मैं, सारा सिलेबस पूरा करवा दूँगा बिना किसी फीस के, ठीक है। फीस वगैरह कुछ देनी नहीं कहीं आपने, पचास हज़ार साठ हज़ार फीस ले रहे हैं एक महीने, दो महीने, तीन महीने के कोर्स के लिए, ठीक है। तो इतना सब कुछ नहीं है, एज अ बड़ा भाई मैं आपको सब चीज़ें बता दूँगा। मेरे Marks देखने, CDS के Marks देख लेना मेरे, है ना, अ, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे कैसे चीज़ें करनी है, तो ऑथेंटिसिटी, ऑथेंटिसिटी क्या है उसकी, ठीक है ना। मेरे मुँह से टंग ट्विस्ट हो गया ना, तो मैं ऑथेंटिक हूँ भी या नहीं हूँ, तो वो चीज़ आप देख लेना मेरे Marks देख के। AFCAT के Marks भी शो किए हैं मैंने, जल्दी देखते हैं AFCAT की सीरीज़ भी चालू करते हैं दोबारा से, ठीक है। चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं, ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, bye bye, take care.